हाँ जी, राम राम, जय माता दी, कैसे हो आप सभी? स्वागत है आप सभी का एक नई वीडियो में। तो अभी मैं निचले कमरे में हूँ मतलब नीचे जो हमारे निचली मंजिल में जो कमरे, ये जो मेरे तकिए सारे इनके जो कवर है वो धो रखे हैं और कमरे की कुछ हालत बहुत ज़्यादा मतलब कुछ नहीं, बहुत ज़्यादा ख़राब है बेड बेड के ऊपर। तो मैं आपको बता देती हूँ कि मैं क्या कर तो मैं आप लोगों को बता देती हूँ कि मैं क्या कर रही हूँ आज यहाँ पे काम। और बारिश है, बाहर का थोड़ा सा व्यू दिखाऊँगी, उसके बाद मैं आपको काम दिखाऊँगी, ठीक है? तो चलो, पहले बाहर का व्यू देखते हैं। ये देखो बाहर, और इतनी गंदे तरीके से गरजता है ना, मैं क्या बताऊँ आप लोगों को। तो ये देखो मतलब बारिश लगी है। जल्दी जल्दी फ़ोन को नहीं ले जाना, तब अच्छा नहीं दिखता फिर। और आज मैं आपको एक बहुत बड़ी खुशखबरी दूँगी। तो हो सकता है वीडियो के लास्ट में हो सकता है एंड में हो सकता है अभी थोड़ी देर बाद हो तो आपको वीडियो स्किप बिल्कुल मत करना है, ठीक है? आपको वीडियो पूरा देखना है। और यहाँ पे मैं कमरे की कंडीशन आपको बता दूँ कि ये मैंने यहाँ पे क्या क्या कर रखा है। तो मैं जब मैं थोड़ा फ्री होती हूँ, बेली होती हूँ ना, जब ये मतलब काम नहीं होता घास का तो सारी ज्वेलरी मेरी बाहर निकली होती है, सारी चेकिंग करते होती मुझे अच्छा लगता है, ठीक है? मशीन निकाल के रखी है। और मैं क्या कर मेरी ये जो ये था ना, ये ऐसे ही रह गया, छोड़ा हुआ ये। ये बहुत अच्छा कपड़ा है इसका रियोन का। तो मैं आप इसको पहले पहन के दिखाती हूँ sleevless है तो इसमें मैं बाजू लगा रही हूँ। और जो काम है वो मेरे को बहुत ज़्यादा होते हैं कभी कभी ये है मेरी देवरानी के दो कुर्ते जो कि थोड़े टाइट हो चुके हैं, इनको भी मुझे करना है, खुल, खोलना है थोड़ा सा। तो ये देखिए, ये है मेरा ब्लैक जो मेरा वो था फ्रॉक, जो ये कुर्ती तो ये बहुत अच्छी है, बहुत सुंदर इसका कपड़ा है, मुझे बहुत अच्छी लगती है। पर क्या है कि इसमें ये sleevless है तो हम गाँव में नहीं पहन सकते। और ऐसा नहीं है कि मतलब बाहर तो लोग पहनते हैं, मैं ये नहीं बोलती कि कोई इसको ना पहने या ये बुरा बुरा नहीं होता भाई, बाहर बहुत गर्मी होती है, ठीक है। और हमारे तो इतनी गर्मी होती नहीं, हमें ज़रूरत ही नहीं पड़ती। तो बाहर मैं दिल्ली जैसे अब मैं जाके आऊँ, काफ़ी जगह मैं घूम के आई हूँ तो मैंने महसूस किया कि सच्ची में ऐसे लगते हैं कपड़े की इतनी ज़्यादा गर्मी बाहर निकलना ना मतलब पूछो ही मत। तो इसमें, इनमें कोई बुराई नहीं है, ठीक है। जो पहनते हैं उनको पहनने चाहिए, बहुत अच्छी बात है। और कपड़ों से किसी को जज नहीं किया जा सकता, मैं एक चीज़ और बता दूँ। लेकिन हाँ हमें ये है कि हमें अपना जो हमारे ट्रेडिशनल चीज़ें हैं वो हम नहीं छोड़ते, वो छोड़नी भी नहीं चाहिए। और कुछ लोग पता क्या बोलते हैं, पहले तो बड़ी शर्मिली जैसी बनी रहती थी, आज तो sleevless पहन के आ गई, हाय, ऐसा कुछ नहीं होता भाई, ठीक है। तो नहीं है कि लोगों की तरह मुखौटे पहन के ये कर, ये करना, तो सिर्फ आपको दिखा रही थी। अब अच्छा, मैं इसमें एक चीज़ सोच रही हूँ कि इसमें फुल बाजू करूँ या इसमें हाफ बाजू करूँ, तो मैंने दोनों बाजू काटे हुए हैं। इसमें पता है एक जैकेट थी बाहर से, आप लोगों को याद होगा जब मैंने पहना था, इसमें जैकेट थी, देखो यहाँ से भी ये फट रखा है, तो यहाँ से तो मुझे ऐसे भी इसको बंद करना है। तो एक जैकेट थी इसके साथ, अगर आप लोगों को याद होगा तो एक जैकेट थी, छोटी सी जैकेट टाइप, जैकेट टाइप थी, उसमें से मैंने बाजू निकाल ली है। और जो इसके अपने बाजू थे वो बहुत टाइट थे, तो मैं सोच रही हूँ कि उसमें कल्लू डालती हूँ या फिर आ, इसके हाफ करूँ। और ये बहुत सुंदर है, इसकी अगर आप फिटिंग देखोगे ना तो बहुत सुंदर फिटिंग है, ये देखो।
और इसका जो घाघरा है ना, वो भी बहुत सुंदर है। तो मैं देखती हूँ, कपड़ा बहुत अच्छा है, इसको अभी के अभी बनाना है मेरे को, ठीक है? तो चलो तो चलो जी, हो गया कबाड़ा। ये सिल रही थी मैं अपनी देवरानी का सूट कर रही टाइट। और ये जो ये नहीं यहाँ पे ये ये चिटकणु मिटकणु, ये देखो सुई के तीन टुकड़े हुए, एक दो, एक नीचे गिरा है और आधी यहाँ पे फंसी है, ठीक है? जी, अब तो इसका कुछ नहीं हो सकता, सुई मेरे पास है नहीं। ये, ये देखो, इस अब क्या करूँ इसका, अब मैं क्या करूँ, अब मैं कुछ नहीं कर सकती, अब मैं आपको खुशखबरी बता देती हूँ, ठीक है? तो ये देखो यहाँ पे हनी के पापा भी आ चुके हैं, पर यहाँ पर एक को ना लाइटिंग नहीं है तो ये साफ नहीं नजर आ रहे हैं। मेरे को कैसा लग रहा है हनी के पापा sleevless?
बहुत अच्छे
है। तो ये देखिए यहाँ पे ये वो कुर्ता मैंने बनाया और पता है क्या हो गया, ये यहाँ से ना मतलब मेरे को ये ये, ये यहाँ से जहाँ से मैं टच कर रही हूँ यहाँ से टाइट हो गया है, तो इसका कुछ हिसाब नहीं है। वैसे तो ठीक हो गया था ना, ना इतनी सी बाजू तो बहुत अच्छी थी, लेकिन अब मैंने इसको छोड़ दिया। मैं इसको ना ऐसे ही पहनूंगी और जैसे कहीं दूर चली गई अपने यहाँ से दूर, या फिर सर्दियों में बाहर से कोटी वगैरह पहन ली, अदरवाइज़ इसको मतलब टाइट हो गया है। अब मैं पता नहीं दर्जी के पास लेके भी जाऊंगी एक बार। हाँ जी, तो अभी मिल रही हूँ मैं आपसे। मैंने चाय चुय पी ली, फिर मैंने आ, वो कपड़े कुपड़े ठीक किए, टाइट होगी थोड़ी सी वो कुर्ती। तो चलो अभी मैं आप लोगों को ना वो खुशखबरी सुना देती हूँ जिसका आप लोगों को इंतज़ार है बेसब्री से, और बारिश के बाद का मौसम आप लोगों को दिखा। तो ये देखिए अब तो चारों तरफ हरियाली हरियाली, गंदगी गंदगी तो नहीं होती, गंदगी साफ़ हो जाती है, पर मतलब फिर भी फिर भी रास्तों में मिट्टी ये वो बहुत कुछ हो जाता है। तो चलो मैं सुनाती हूँ कि वो खुशखबरी क्या है। अच्छा, एक छोटी सी बात रह गई थी बोलने को। तो आज उनतीस जून है, तो आज है हमारी प्यारी सी दीदी रौनक बालियाँ, अमृतसर से हैं, जिनका आज जन्मदिन है। उनको जन्मदिन की ढेरों शुभकामनाएं। माता रानी उनको हमेशा स्वस्थ रखें, तंदुरुस्त रखें, हंसता रखें, मुस्कुराता रखें। बहुत सारी दुआएं उनके लिए। बाकी और भी किसी भाई बहन का जन्मदिन होगा तो उनके लिए भी बहुत सारी दुआएं मेरी तरफ से। माता रानी आपको हमेशा खुश रखे। और उसके बाद जो है पंजाबी फूड ब्लॉगर करके एक चैनल है, उन्होंने बोला था कि मेरे बेटे के लिए दुआ करना, तो बहुत सारी दुआएं बच्चे के लिए भी कि उनकी जॉब लग जाए। सभी सबके माँ बाप चाहते हैं कि हमारे बच्चे कामयाब बने, तो आप सबके बच्चों के कामयाबी के लिए बहुत सारी दुआएं। और इसके बाद एक हमारी एक हमारी यूट्यूब फैमिली में से एक दीदी हैं कि वो छोटी है मुझसे बड़ी है, मुझे नहीं पता, मैं नाम भी मतलब यहाँ पे अब शो नहीं हो रहा है। मैंने सोचा तो उस दिन याद था जिस दिन पढ़ा था, अब यहाँ पे शो ही नहीं हो रहा है। तो वो उनके ससुर का देहांत हो गया था पिछले हफ्ते, तो उन्होंने बोला था कि मेरे ससुर जी के लिए श्रद्धांजलि अर्पित करना। तो भगवान उनके, उन दीदी के ससुर जी की आत्मा को शांति प्रदान करें, भगवान उनको अपने चरणों में जगह दे। और ये कुछ बातें थी जो बोलने को रह गई थी और आ, मतलब हमेशा सभी हँसते रहे मुस्कुराते रहें। तो चलो अब मैं आपको सुनाती हूँ वो खुशखबरी। तो वो खुशखबरी है कि हमारे शानू का रिज़ल्ट आ गया है दसवीं का और बहुत अच्छा रिज़ल्ट है और काफ़ी अच्छे नंबर है शानू के। और मैं नंबर बाद में बताऊंगी, अगर उन्होंने बोला बच्चों ने कि हाँ बता दो तो ठीक है। लेकिन फ़र्स्ट डिवीज़न में पास हुआ है, बहुत अच्छे नंबरों में पास हुआ है और मुझे, हम बहुत खुश हैं इस बात से कि मतलब हनी के भी ठीक है, ऐसी बात नहीं है। हनी ने भी हमें निराश नहीं किया आ, लेकिन फिर वो घर का काम भी तो बहुत ज़्यादा करता है ना हनी। तो उसके हिसाब से शानू के बहुत अच्छे, जैसे उसको पढ़ने के लिए रखा हुआ ना मतलब उसको क्या हमने तो दोनों को रखा हुआ पढ़ने के लिए। तो शानू के बहुत अच्छे हैं और लेकिन वो फिर कुछ और काम नहीं कर, करता ना तो उसी हिसाब से शानू के बहुत अच्छे नंबर है कि वो पढ़ने का ही करता है। शानू हनी मेरी हेल्प भी करता है उस हिसाब से हनी के भी काफ़ी अच्छे हैं और शानू के भी शानू मेरा फ़र्स्ट डिवीज़न में पास हुआ है और बहुत ही गर्व की बात है मेरे लिए। आप सबकी दुआ ने बहुत वो किया, शानू की मेहनत ने, शानू मेहनती बहुत है। मतलब मेहनती वो पढ़ाई को लेके, बाकी घर की फ़ील्ड में नहीं, घर के कामों में वो मेहनत नहीं वो करता। करता ऐसी बात नहीं, काम उससे जो मर्ज़ी करवा लो आप। लेकिन वो है ना, वो पढ़ाई में मतलब फोकस करता है तो बहुत अच्छे नंबर है। और thank you so much Mata Rani का बहुत बहुत धन्यवाद। और वो कहते हैं ना, मेहनत मेरी रहमत तेरी। हम मेहनत करते ही रहें, चाहे भगवान हमें फल देता है ज़रूर। मेहनत का फल ज़रूर मिलता है, ये पक्की बात है। और तो चलो मैं शानू के पापा से करती हूँ कन्फर्म कि उनको कैसा लग रहा है शानू के नंबर से। आज तो एकदम क्लीन क्लीन वो बैठे हैं, क्लीन शेव करके। शानू की घड़ी पहन रहे हैं। हेलो, जय माता दी।
हेलो, जय माता दी।
कैसा लग रहा है आपको शानू का रिजल्ट सुनकर?
बहुत अच्छा, हाँ जी हाँ जी।
बहुत खुशी हो रही है।
ये चलती नहीं है ना,
पता नहीं चढ़नी है चलानी तो ये देखो। तो कैसा लग रहा है आपको?
बहुत अच्छा, हाँ जी हाँ जी।
खुशी की बात है ना। तो चलो, तो बस भगवान से प्रार्थना आप सबके बच्चे भी कामयाब हों। अभी तो अभी तो शानू पहली क्लास को <laughs> अगर देखा जाए हिसाब से तो अभी पहली क्लास को हुआ, तो टेंथ तक तो उनका आधार बनता है, उसके बेस बन जाता है। बस दसवीं तक ना उसका अच्छा हो तो आगे फिर बच्चा ठीक हो जाता है, मतलब उसका पता भी लग जाता है कि वो किस फील्ड में जाना चाहता है, कैसे उसके मार्क्स आए, किस तरह से क्या है, जो भी ये पता लग जाता है। तो हर माँ बाप की यही विश होती है कि उनका बच्चा बहुत मतलब अच्छा पढ़े, हर माँ बाप की होती है। लेकिन एक बात और कहना चाहूँगी, अब ऐसा ज़रूरी नहीं है कि सारे बच्चे एक जैसे हों, ठीक है। कभी भी अपने बच्चे को किसी और के साथ कंपेयर मत करो। अब शानू से आग, मतलब शानू से ज़्यादा भी है, एक नंबर ज़्यादा है, कोई दो तीन नंबर ज़्यादा है, लेकिन मैं कभी नहीं इस चीज़ को बोलती। शानू को फ़ोन किया था, शानू बोलता मम्मी आप खुश हैं, ये तो नहीं है कि मेरे जैसे एक बच्चे से कम आ गए या दो से। मैंने कहा, नहीं, मेरे को ऐसा कुछ नहीं है। बहुत अच्छे नंबर है, बहुत अच्छे। तो ए प्लस ग्रेड समझ लो आप उसका। और थोड़े से नंबर कम है मतलब सात सौ में से उसके नंबर होते हैं ना तो थोड़े से नंबर कम है। तो और अपने बच्चे को कभी ये मत बोलो, उसके बच्चे के इतने आए, तेरे क्यों नहीं आए? हो जा, हो सकता है आपका बच्चा या हमारा बच्चा किसी और फ़ील्ड में बहुत अच्छा हो। एक बात कहना चाहती हूँ मैं, शानू है, शानू को सिर्फ़ पढ़ने का काम है और और वो कुछ नहीं करता मतलब घर के काम में इतना इंटरेस्ट नहीं रखता वो। मेरा हनी है हनी के मेरे कम, भले ही नंबर कम हो, लेकिन हनी मेरा हर फ़ील्ड में वो है, उससे वो गायों का करवा लो, उसे घर का करवा लो और मतलब कभी कभी कंपेयर मत करो, ये मत बोलो कि इसके इतने आए, ये मेरा अच्छा है, तू क्यों नहीं अच्छा है। तो ज़रूरी नहीं कि वो जो है उस उस फ़ील्ड में अच्छा हो सकता है वो किसी और फ़ील्ड में अच्छा होगा और वहाँ पे उसका भविष्य बन सकता है, वहाँ से उसका कैरियर बन सकता है, वहाँ से उसका फ्यूचर बन सकता है। तो बहुत ही जो बच्चों के जो ये मामले होते हैं ना, बहुत ही सोच समझ के लेने वाले होते हैं। कई माँ बाप बच्चों को बहुत ये करते हैं, टॉर्चर करते हैं कि तेरे नंबर कम क्यों आए, फलाने के इतने क्यों आए, तू क्या करता है घर में, तू भी तो पढ़ने के काम करता है। ऐसा बिल्कुल भी ना करना, ठीक है। सबका ये नहीं होता दिमाग एक जैसा कि या कुछ भी। और आप हैरान होंगे, मैंने कभी भी आज तक, हाँ मैंने इतनी केयर ज़रूर की है कि क्या दिया है, होमवर्क करो, ये दिया है, वो दिया है, पर मैंने इतना नहीं कभी नहीं किया कि ना कभी टीचरों को ये किया कि ये नहीं करो, तुमने बच्चे नहीं पढ़ाया, मेरे ये नहीं किया, या घर आके कभी उनको ये, उनको पढ़ाने बैठी हूँ, इतनी इतना टाइम नहीं होता था मेरे पास कि मैं उनको पढ़ाने बैठूँ। लेकिन वो जो भी पढ़े अपने दिमाग से पढ़े, अपनी मेहनत से पढ़े, दोनों बच्चे अपनी लगन से जो भी था, ठीक है। तो ये जो क्रेडिट है ये उनको ही जाता है, उनकी मेहनत को ही जाता है, ठीक है। मैं ये नहीं बोलूँगी कि मेरे को जाता है, मैंने ये पढ़ाया, बाकी जाता है उनके टीचरों को। और साथ साथ में मैं सबसे बड़ी बात एक कहना चाहती हूँ कि अगर बच्चा अच्छा है तो मतलब टीचर सबको सपोर्ट करते हैं, कोई पढ़ने में अच्छा है उसको भी, नहीं भी उसको भी। हमें ये लगता है कि पता नहीं हमारे बच्चे के साथ भेदभाव हो रहा है, ऐसा बिल्कुल नहीं होता। बाकी मैं शानू के जितने भी टीचर्स हैं, आ, मुझे दो तीन सरों के नाम याद हैं, अशोक कुमार जी, राजबाला जी, सुमन जी, उनकी अध्यापिका हैं शानू की, तो उनको बहुत बहुत मुबारक हो आपको भी। क्योंकि जब, हाँ रामलाल गुरु जी हैं, वो पहले, हाँ पहले थे, नहीं थे अब भी, मतलब ये काफ़ी सारे जो है एट तक के शायद, पता नहीं, लेकिन थे वो भी उसके टीचर हैं, ऊपर ही हैं अभी भी। तो काफ़ी बाकी अभी नए आए उनको मैं जानती नहीं हूँ। तो सबसे बड़ा जो क्रेडिट होता है वो उनके गुरुजी को जाता है, उनके टीचर्स को जाता है। और क्योंकि वो भी हमारे पास तो बच्चा मतलब रात को आता है, बाकी पूरा दिन तो टीचरों के साथ रहता है। क्या सीखता है, क्या सिखाते हैं, बच्चों के सीखने के ऊपर भी डिपेंड करता है, टीचर्स के सिखाने के ऊपर भी डिपेंड करता है। बाकी हमारा स्कूल बहुत अच्छा है और सभी वहाँ के जितने भी स्टाफ हैं, प्रिंसिपल सर हैं, सबको मैं बहुत बहुत मुबारकबाद देना चाहती हूँ कि हमारे जो स्कूल का रिज़ल्ट है वो बहुत अच्छा रहा, बहुत ही अच्छा। आज हमारे लिए बहुत खुशी का दिन है, बहुत बड़ी खुशखबरी है ये। और स्पेशल थैंक्स कि शानू मतलब आपने सबको पढ़ाया, लेकिन शानू मतलब टॉप ही समझो शानू को कि वो अपनी क्लास में बहुत अच्छा उस बच्चे ने करा आप सबकी वजह से, ठीक है। तो थैंक यू सो मच आप सभी टीचर्स का और आप सभी देखने वालों का, जिनके साथ मैं अपनी खुशी शेयर कर रही हूँ, जिसके साथ मैं जिनके साथ मुझे बहुत खुशी होती है। पहले मुझे एक खुशी होती थी, सबको बोल बोल के करती थी। एक टाइम ऐसा भी था, सच्ची बताऊँ, मेरी बात थोड़ा बढ़ रही है, थोड़ा ज़्यादा लंबी हो रही है। एक टाइम ऐसा भी था कि घर में अगर किसी को बताएं आस पड़ोस में तो लोग जेलसी करते हैं। मैंने ये चीज़ भी नोट करी है, क्यों, कैसे, क्या, क्यों। लोगों ऐसा नहीं सोचता है किसी का बच्चा मेहनत भी तो बहुत कर रहा होगा। लेकिन अब आप लोगों के साथ शेयर करके ना मन को बहुत सुकून मिलता है, क्योंकि आप में से बहुत ऐसे, मतलब ये समझ लो आपकी सौ में से अट्ठानवे परसेंट लोग जो है आप मेरे साथ हैं। दो लोग हैं, उनको, उनकी मैं परवाह भी नहीं करती कि उनको जेलसी हो या क्या हो, मुझे कोई फ़र्क नहीं पड़ता इस चीज़ से। लेकिन अट्ठानवे परसेंट लोग जो है वो बहुत खुश होते हैं मेरी तरक्की से, मेरे बच्चों की तरक्की से। तो उनके लिए सर झुका के सलाम है, नमस्ते है। और उन सब के लिए माता रानी से बहुत सारी दुआएं हैं। बाकी लड़ने झगड़ने बहसबाजी में अपना टाइम वेस्ट मत कीजिए, आगे बढ़िए, अपने बच्चों को अच्छा फ्यूचर दीजिए। हमारे जो बच्चे हैं वो हमारा प्रॉपर्टी है, हमारी सारी प्रॉपर्टी हमारे बच्चे हैं। इसका मतलब ये होता है कि अगर हमारे बच्चे बन गए तो समझ लो सब कुछ हुआ, खुद कर लेंगे, ठीक है। संस्कार दो, शिक्षा मिल जाएगी, शिक्षा वो ग्रहण कर लेते हैं। तो बहुत सारी होगी आज बच्चों के ऊपर, बहुत सारी बातें होंगी। बाकी एक बच्ची है नीलम शर्मा कांगड़ा से, उसके प्लस टू के थे शायद कि टेंथ के थे, मुझे ध्यान नहीं आ रहा बेटा आपके रिजल्ट कैसा रहा, मुझे ज़रूर बताना कमेंट करके, ठीक है। तो चलो मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अपना बहुत सारा ध्यान रखिएगा। चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, वीडियो को शेयर कर दीजिएगा, लाइक कर दीजिएगा। आपका एक लाइक मुझे बहुत ज़्यादा मोटिवेट करता है। और मौसम बहुत अच्छा हो चुका है, ये देखिए अभी थोड़ा बारिश हो गई है, कल फिर से पूरा दिन बारिश बता बताइए, अभी थोड़ा मतलब निम्बल बोलते हैं जिसको, साफ़ हो गया मौसम, ठीक है। जय माता दी, राम राम।